जय हिंद मेरे प्यारे स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आज सभी लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो को दोस्तों बनाने का पर्पज है सिर्फ और सिर्फ आपको अपडेट करना। बात करते हैं यहाँ पर यूपी बोर्ड स्टूडेंट के लिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको थंबनेल में बता ही दिया, यूपी बोर्ड स्टूडेंट को दोस्तों किन किन स्टूडेंट को वीडियो देखना है। अगर कोई स्टूडेंट बाय the way कहने में तो अजीब लगता है, लेकिन बताना पड़ रहा है क्योंकि शब्द ही ऐसा है, कोई स्टूडेंट फेल हो जाए तो उनके लिए या फिर किसी एक कम नंबर है, दो ही लोगों के लिए वीडियो बहुत ही यूजफुल रहने वाला है। तो बात करते हैं दोस्तों इस केसेस में आपको क्या करना होगा दोस्तों, कम नंबर वाले और फेल वाले यहाँ पर क्या करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एग्जाम। एग्जाम हमारे होते हैं इनके लिए नंबर बढ़ाने के लिए या फिर फेल हो गए उससे बचने के लिए। तो एग्जाम आपके टू टाइप्स में होते हैं। हाँ गाइस, टू टाइप्स में होते हैं। कौन कौन से टाइप में यहाँ पर आपको अगर बताना चाहूँ यहाँ पर, तो टाइप्स आपके बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पर एग्ज़ाम की अगर हम बात करें तो एक आप तो एग्ज़ाम आपका इम्प्रूवमेंट हो जाता है, ठीक है, एक कंपार्टमेंट हो जाता है। कंपार्टमेंट और इम्प्रूवमेंट में डिफरेंस क्या रहता है दोस्तों? इम्प्रूवमेंट जो स्टूडेंट नंबर दे एग्ज़ाम देते हैं, वो स्टूडेंट एग्ज़ाम देते हैं जो यहाँ पर कम नंबर आते हैं, वो इम्प्रूवमेंट का यहाँ पर एग्ज़ाम दे लेते हैं यूपी बोर्ड, क्लास टेंथ हो या ट्वेल्थ हो, दोनों के लिए है। अब बात करते हैं कंपार्टमेंट दोस्तों फेल वालों के लिए। हाँ, फेल वालों के लिए यहाँ पर रहती है। पूरी डिटेल जानने के लिए चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं आप लोग। जैसे इम्प्रूवमेंट का आपने किसी स्टूडेंट ने यहाँ पर एग्जाम दिया, ठीक है, तो मान लो सौ में से उसके साठ नंबर आते हैं, सौ में से कितने, साठ नंबर आते हैं, तो इम्प्रूवमेंट देता है तो बाय the way sir पचपन नंबर ही आए तो क्या मेरे को पचपन मिल जाएंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। इम्प्रूवमेंट का मतलब ही होता है कि आपके नंबर को इम्प्रूव करना। अगर आपके इकसठ नंबर भी आते हैं तो वो आपको चढ़ जाएंगे, अगर आपके इकसठ नंबर भी आते हैं तो वो चढ़ जाएंगे, लेकिन आपके नंबर कम नहीं किए जाएंगे। अगर मान लो आपके पहले नंबर साठ थे और फिर आपके नंबर पचपन आए तो आपके पचपन नंबर नहीं चढ़ाए जाते हैं। अब दूसरा एग्जाम जो मैंने आपको बताया था कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट दसवीं या बारहवीं स्टूडेंट के लिए ही रहता है। तो कंपार्टमेंट दो तरीके से एग्जाम होते हैं, दसवीं बारहवीं दोनों के लिए भी एग्जाम रहता है, फेल के लिए रहता है। जैसा कि बात करते हैं मेन सब्जेक्ट हमारी हिंदी की, अगर हिंदी में फेल हो तो भाई ये फेल तो हो ही, इंटर हो या हाई स्कूल हो। जैसे इंटर हो, अगर हाई स्कूल हो, हाई स्कूल में फेल हो गया हिंदी में तो फेल ही रहता है। लेकिन दोस्तों अगर हाई स्कूल में हिंदी में अगर पास हो, आप सबको पता ही होगा, हिंदी में पास हो और किसी अदर सब्जेक्ट में अगर फेल हो तो फेल नहीं दिखता, पास दिखता है। और इंटर में लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो इसके लिए दोस्तों होता है कंपार्टमेंट सब्जेक्ट। अगर आप एक सब्जेक्ट में फेल हैं तो आपको फेल ही देखा जाएगा, तो इसके लिए आप कंपार्टमेंट एग्जाम दे सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक फॉर्म भरना होता है स्क्रूटनी का। दोस्तों अगर जो भी स्टूडेंट अपने नंबर से असहमत हैं तो तो आपके सामने एक ऑफिशियल कटिंग रहने वाली है न्यूज़पेपर की, जिसके माध्यम से मैं आपको अपडेट करता हूं कि यहाँ पर यूपी बोर्ड स्क्रूटनी के लिए 12 जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं। तो आप 12 जुलाई तक इसका आवेदन कर सकते हैं, इसकी परीक्षा हो जाएगी दोस्तों। यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 से जुड़ी उत्तर पुस्तिकाओं की स्क्रूटनी के लिए 12 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है, जिसके लिए दोस्तों आपको पाँच सौ रुपये दे होगा, जैसा कि लिखा भी है। माध्यमिक शिक्षा परिषद ने सचिव ने दिव्यकांत शुक्ला के अनुसार पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र की दर से आपको प्रायोगिक और खंड के लिए अलग अलग शुल्क निर्धारित की जाएगी। ठीक है, तो आपके लिए दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका वीडियो बना दीजिए सर कि कैसे स्क्रूटनी का फॉर्म फिलअप करना है, तो वीडियो भी दे देंगे हम आपको आज ही कल में। तो आप लोग फॉर्म फिलअप जल्दी से कर लीजिएगा गाइस। और आपको जैसा कि मैंने बताया भी है किन किन स्टूडेंट को इस वीडियो को देखना था, फेल और कम नंबर वालों के लिए। फेल के लिए क्या करना है, कम नंबर वालों के लिए क्या करना है, सारा वीडियो में आपको आराम से बता दिया है। एग्जाम आपके टू टाइप्स में हो जाते हैं, कंपार्टमेंट और इम्प्रूवमेंट। इम्प्रूवमेंट कम नंबर वाले देते हैं और दोस्तों जो फेल वाले होते हैं वो कंपार्टमेंट एग्जाम में चले जाते हैं। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं इस वीडियो में यहीं पर, फिर से मिलेंगे न्यू अपडेट के साथ। आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा।